नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। तो भैया लगभग एक महीना हो गया परमानेंट नौकरियाँ आप लोगों के लिए नहीं आ रही थी, तो लंबे समय बाद आप लोगों के लिए Permanent Job आई है। रिक्वेस्ट करूँगा आप लोगों से, अगर आप एलिजिबल हैं और सेम एरिया के हैं तो आप इसका फॉर्म फिल करो। अगर आप अदर स्टेट के हैं तो आप लोगों की मर्जी है, आप अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई करो, अप्लाई नहीं करना चाहते तो वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन सेम एरिया के बच्चे और आसपास के एरिया के बच्चे तो ज़रूर अप्लाई करें। एरिया की मैं बात करूँ तो जो भी आपका आगे का प्रोसेस होगा वो रुड़की में होगा। तो उत्तराखंड के बच्चे स्पेशली और जो बच्चे यूपी के हैं और इसके आसपास के हैं तो इसका फॉर्म आप लोग ज़रूर फिल करें, क्योंकि ऐसे जो मौके हैं बच्चे इसका फॉर्म नहीं फिल करते और फिर बाद में यहाँ पर देखा जाता है कि बहुत ही कम संख्या में फॉर्म फिल हुए थे, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है जिन बच्चों ने फॉर्म फिल किया था उनको मौका मिल जाता है। आगे बढ़ने से पहले कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें क्लियर करूँगा। पैसों की बात मत करना, पैसा पचास सौ रुपये में आपका काम हो जाएगा। नीचे अभी मैं और चीज़ें क्लियर करूँगा आप लोगों की। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट चीज़, या अगर एक सीट दे रखी है तो एक सीट पे साठ बच्चों को बुलाया गया है स्टार्टिंग में रिटन टेस्ट के लिए। यानी जो आप फॉर्म फिल करेंगे वो फॉर्म आप फिल करने के बाद डिपार्टमेंट आपको शॉर्टलिस्ट करेगा और एक सीट पे साठ बच्चों को बुलाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पर चार सीट है तो चार मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी तो दो सौ चालीस बच्चों को बुलाएगा। अब इसमें से आगे के प्रोसेस के लिए ट्रेड टेस्ट के लिए कितने बच्चों को लेके जाएगा, वो लेके जाएगा दस गुना बच्चों को। यानी फिर वहाँ से छटनी होगी और छटनी के बाद जितने बच्चे बचेंगे तो दस गुना बच्चे बचेंगे फिर लेगा। और फिर उसके बाद अंत में आके डिपार्टमेंट जितनी पोस्ट बचेगी उसके अनुसार जो है आप लोगों को सिलेक्ट कर लेगा। I hope कि ये पॉइंट क्लियर। यहाँ पर ITI की भी वैकेंसी है, अभी मैं नीचे चलूँगा लेकिन काउंट बहुत कम है तो आप लोग परेशान मत होना। जो बच्चे सिंपल दसवीं पास है उनके लिए बहुत सारी पोस्ट है, उसमें आप लोग अप्लाई करना। ऐसी वैकेंसीज जो होती हैं इसमें बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते, करते हैं और फिर अंत में आगे पता चलता है कि भाई इस व्यक्ति ने अप्लाई किया था, यार ये व्यक्ति सिलेक्ट हो गया, भाई कौन सा फॉर्म फिल किया था, तो ऐसी सिचुएशंस आ जाती है। तो आप लोग अप्लाई करो। हाँ समझ सकता हूँ अप्लाई करोगे थोड़ा कंपटीशन बढ़ेगा, बट क्या कर सकते हैं, वैकेंसीज कम आ रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चों को नौकरियों की ज़रूरत है तो कंपटीशन बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ आपको मैं और बता दूं, प्लीज़ अपने आप को इतना स्किलफुल कर लो कि आने वाले टाइम पे आप लोगों को नौकरी की ना ज़रूरत पड़े, आप लोग अपना बिजनेस करके आगे बढ़ सकते हैं। एलडीसी की मैं बात करता हूँ सबसे पहले पोस्ट की, तो एलडीसी में आप लोगों के लिए चार पोस्ट है जो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, जिसमें टोटल वैकेंसी भी चार है। और यहाँ पर अगर आप बारहवीं पास है सिंपल तो अप्लाई कर सकते हैं। डिज़ायरेबल में टाइपिंग है इंग्लिश की, हिंदी की, लेकिन ये कंपलसरी नहीं है। डिज़ायरेबल का बहुत सारे बच्चे मतलब नहीं जानते, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। डिज़ायरेबल का मतलब होता है कि अगर आपके पास ये चीज़ है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा इन बच्चों को एज मिल जाता है जिनके पास ये क्राइटेरिया होता है। स्टोर कीपर की बात करते हैं तो स्टोर कीपर में एक वैकेंसी जो है अनरिजर्व की है, दो वैकेंसी ओबीसी की है। इसमें भी बारहवीं पास मांगा और कुछ और क्राइटेरिया मांगा है। उसके बाद सिविल ट्रेड की बात करूँ तो यहाँ पर जो है आप लोगों के लिए अनरिजर्व में वैकेंसी नहीं है, ओबीसी में एक वैकेंसी है, एसटी में एक वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस में एक वैकेंसी है। टोटल तीन है और साथ में एक जो है पीडब्ल्यूडी की एडिशनल दे रखी है। यहाँ पर अगर मैं इंस्ट्रक्टर की बात करूँ तो यहाँ पर जो है आप लोगों के लिए इलेक्ट्रिशियन की एक और आप लोगों की ड्राफ्ट्समैन की एक और प्रिंटिंग की एक है। तो आप देखो क्या करना है आप लोगों को, लेकिन मैंने आपको बताया एक सीट पे साठ बच्चों को बुलाया जाएगा। तो आप लोग अगर धुरंधर हैं तो भैया आप लोग को एक ही सीट की ज़रूरत है, तो आप लोग जो है जाके अप्लाई करो। अगर मैं आगे बात करूँ तो आगे जो है यहाँ पर इसके क्राइटेरिया में आपको दसवीं पास होना है और उस ट्रेड में आपका ITI होना चाहिए और थोड़ी सी आपके पास स्किल है जिस ट्रेड में आपने ITI किया तो आपके लिए बेटर होगा, आपको अपॉर्चुनिटी थोड़ी पहले मिल जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट है कुक की वैकेंसी, यहाँ पर अनरिजर्व के लिए दस है, ओबीसी के लिए पाँच है, एससी के लिए एक है, एसटी के लिए एक है और दो जो है आप लोगों की यहाँ पर मिल जाएगी ईडब्ल्यूएस की उन्नीस वैकेंसी है, एक एडिशनल दे रखी है आप लोगों की पीडब्ल्यूडी की, दो एडिशनल दे रखी है आप लोगों की ईडब्ल्यू जो एक्स सर्विस मैन होते हैं उनके लिए। अठारह से पच्चीस साल वही एज का क्राइटेरिया, दसवीं पास होना है और आपके पास नॉलेज होना चाहिए इंडियन कुकिंग की, कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा लेकिन आपके जो है खाना बनाना आना चाहिए। उसके बाद तीन जो पोस्ट यहाँ पे दिख रही है एमटीएस की है, जिसमें आप लोगों की यहाँ पर तीन जो है आप लोगों के अनरिजर्व में है, इसमें चार इसमें अनरिजर्व में है और तीन इसमें अनरिजर्व में है। और ये बाकी आप S C S T O B C की देख सकते हैं। अगर मैं बात करूँ तो सिंपल दसवीं पास, सिंपल दसवीं पास, सिंपल दसवीं पास और बाकी का क्राइटेरिया जो है डिज़ायरेबल है, कंपलसरी नहीं है। अट्ठारह से पच्चीस साल एज का क्राइटेरिया, सैलरी भी थोड़ी सही मिल रही है, इतनी क्वालिफिकेशन के बेस पे तो अप्लाई करो। उसके बाद लास्कर की वैकेंसी है जो ईडब्ल्यूएस के लिए सिंपल, तो इस पर इतना फोकस नहीं कर रहा। वॉशरमैन में तीन अनरिजर्व के लिए इस पर फोकस करते हैं। यहाँ पर सैलरी स्ट्रक्चर आप लोग देख सकते हैं, अठारह से पच्चीस साल एज डिज़ायरेबल आप लोगों की बात करें तो यहाँ पर दसवीं पास होना है और आपके पास यहाँ पर जो है अगर ये ही एक्सपीरियंस आपके पास डिज़ायरेबल में आता है तो आप, आप लोग जो अप्लाई करो, और आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। बार बार की वैकेंसी है, देखो भैया दसवीं पास नाई वाले जो बच्चे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे मैंने खुद देखा है बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो दसवीं पास करके किसी दुकान में लगे हुए हैं जो कटिंग करते हैं, लेकिन उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती। तो आपसे रिक्वेस्ट है, मैं एक थोड़ा सा, मैं जिस तरीके से आप लोगों का भला करता हूँ अपडेट देकर, आप भी एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। ज़्यादातर हमारे जो मुस्लिम बच्चे हैं वो बच्चे बार बार की जो है पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप लोगों को जो नाई की दुकान होती है उसमें जाके किसी की मदद करनी है। अगर आप जा सकते हैं तो उन बच्चों से ये फॉर्म अप्लाई कर दो, मेरे से उनकी बात करवा देना। मेरी mail ID online and offline Gyan at the rate Gmail dot com है, मैं उनका आगे का प्रोसेस उनको सब कुछ बता दूंगा।
क्योंकि यार वो बच्चे दुकान में जो है काम कर कर के परेशान हो जाते हैं, अगर उनको कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी मिलेगी, देश की सेवा करने के लिए मौका मिलेगा तो उनके लिए जो है अच्छा होगा। सैलरी स्ट्रक्चर आप लोग देख सकते हैं, अट्ठारह से पच्चीस साल एज है, दसवीं पास होना है और वन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस डिजायरेबल है, कंपलसरी नहीं है। लेकिन जो नाई की दुकान में काम कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है उसके पास एक्सपीरियंस होगा और वो आसानी से बाल काट के दिखा सकेगा। और वो बच्चे एक्सपर्ट होते हैं, कोई ऐरा गहरा अगर फॉर्म फिल करता है उनका सिलेक्शन नहीं होता, उन बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है जो नाई की दुकान में काम करते हैं। ठीक है, तो मैंने आपको मोस्टली चीज़ें बता दी है, एज एवरीथिंग मैं सब कुछ क्लियर करके आपका चल चुका हूँ। उसके बाद ये फॉर्म इसका ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं है, तो रिलीवेंट जो डॉक्यूमेंट है उनका प्लीज़ आप लोग ध्यान रखें, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं आपके काम आएगा। ठीक है, आपको पता होगा बार बार ट्रेड में भी ITI होता है। अब बहुत सारे बच्चे जिनको नॉलेज नहीं है, बार बार में होता है, जो ब्यूटिशियन होता है उसमें होता है, बहुत सारी ट्रेड ऐसी है जिसके बारे में आपको नॉलेज नहीं है, लेकिन कुछ छुपे हुए आई हैं जो ये करवाते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों का ये रिटर्न का क्राइटेरिया है, मैंने आपको बता दिया, और कितने जो है परसेंट बच्चों को ये बुलाएंगे ये भी मैंने आपको बता दिया। उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और बता दूँ, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है इसमें, तो इस चीज़ का भी आप लोगों को ध्यान रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे और चीज़ आप लोगों को बताते हैं जो भी अवेलेबल है। ये फॉर्म की चिंता मत करो, फॉर्म की वीडियो मैं आप लोगों के लिए कोशिश करूंगा कि कल अपलोड कर दूं इस चैनल पे या नौकरी फॉर वुमेन पे, जो हमारा नया वाला चैनल है। ठीक है, मैं नहीं चाहता कि आप लोगों को किसी तरीके की परेशानी हो। हाँ, यूट्यूब ने मेरी वीडियोस को डिलीट कर दिया था, इस वजह से मैंने फॉर्म की वीडियो बनाना बंद कर दिया, बट एक और बार रिस्क लेता हूँ और डालता हूँ वीडियो। अगर आप लोग जो है आ, देखते हैं कि क्या जो है यूट्यूब एक्शन लेता है, जो भी लेगा उसका फिर कोशिश करेंगे उसका रेजोल्यूशन निकाल सके। और इस नोटिफिकेशन को, फॉर्म को आप लोग मेरे Telegram पे भी पाएंगे और मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी दे दूंगा। और आप लोग जो है Telegram ज्वाइन कर लो यार, Telegram ज्वाइन नहीं कर रखा, आपकी वजह से ही बना रखा है। Telegram पे जाके आप जंग Gaurav G A U R A V junction J U C J U N C T I O N करके सर्च करेंगे तो मेरा Telegram आपको मिल जाएगा। ठीक है, और बाकी मैं इस नोटिफिकेशन को आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, इसका फॉर्म भी है। और अभी जो है ये फॉर्म जो है आपको 10, वैसे 12 अप्रैल होना चाहिए, 30 दिन दे रखे हैं, लेकिन 10 अप्रैल से पहले पहले फॉर्म को पहुंचा देना। मैं फॉर्म की वीडियो लेकर आऊँगा, उसी के बाद आप लोग जो डिपार्टमेंट में फॉर्म पहुंचा देना। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए। मैं समझ सकता हूँ ITI की वैकेंसी उस लायक नहीं है यहाँ पर, लेकिन जो बच्चे नॉन ITI के हैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग जो फॉर्म को पहुँचा दें, और जो बच्चे ITI के हैं वो 10वीं पास वाली कैटेगरी में फॉर्म को अप्लाई करें। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करके रखिए, और हमारा दूसरा जो चैनल है गौरव जंक्शन, उससे भी जुड़े रहिए। Thank you.